Hello everyone, welcome to my channel study with nots, this is Khushi and आज का जो मेरा topic है वो है mean deviation from median and mean deviation from mean और इसकी जो हमारी second video है और इस पे हम क्या गर रहे हैं, discrete series पे एक video बना रहे हैं इससे पहले के जो video थी उसमें हमने individual series पे किस तरीके से mean deviation निकाला जाता है, वो देखा था आज की वीडियो में हम देखेंगे कि discrete series पे कैसे निकाला जाता है और next जो हमारी video होगी उसमें हम देखेंगे कि continuous series में किस तरीके से निकाला जाता है और continuous series वाली video में ही हम इसकी mean deviation है उसकी merit और demerit भी करेंगी तो mean deviation देखते हैं mean deviation जिसको हमने क्या क्या था mean deviation जो है उसको दो तरीके से निकाल जाता है absolute measure में mean deviation from medium and mean deviation from mean इसके coefficient भी होते हैं जिसको हम relative measure of dispersion के बीच में रखते हैं so at least mean deviation from mean तो इस तरीके से यह जो है वो relative measure है और यह उपर वाले जो है वो absolute measure है ठीक है अब देखो हमें क्या करना है formula मैंने आपको पिछली वीडियो में करवाय थे same formula यहीं apply होंगे यहाँ पर देखो हमें क्या दे रखा है question दे रखा है हम question क्या according करते है question में क्या दे रखा है हमें x series और f series क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है हमें discrete series है discrete series का मतलब ही है कि आपको x और f दोनों दियोंगे तो यहाँ पर x देखो आपको क्या दियोंगे 20, 30, 40, 50, and 60, 70, 70 तक आपको दे रखी है x उसके बाद आपको f दिया हुआ है f आपको क्या दे रखा है 8, 12, 20, 10, 6, and 4 इस तरीके से आपको f दिया हुआ है अब देखो आपको क्या निकालने है आपको सबसे पहले तो एक mean निकालने है उसके बाद आपको median निकालने है I suggested you कि अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखे हैं Mathematic mean की वीडियो भी आपको देखना जरूरी है क्योंकि यहाँ पर हम सबसे पहले mean और median निकालेंगे अगर आपको वो नहीं आता है तो आप पहले वहाँ पर जाके देख लीजे और उसके बाद second वीडियो में आपको suggest करूँगे कि इसकी जो individual series है आप वो जरूर देखे ताकि यह वाली वीडियो आपको अच्छे से समझाए क्योंकि formula वही same revise होंगे यहाँ पर भी ठीक है तो यहाँ पर देखो क्या करेंगे यहाँ पर हम सबसे फरस निकालते है mean यहाँ पर mean निकालने का formula देखो क्या होगा दो series है तो यहाँ पर mean हमारा किस तरीके से निकलेगा submission xf divided by submission f formula वही से लिया है जो mean का हमने क्या किया था arithmetic mean में किया था तो अब यहाँ पर सबसे फरस अब mean के according निकालते हैं तो mean यहाँ पर क्या कहता है xf xf मतलब x और f को क्या करना है हमें multiply करना है x और f को multiply करना है x और f को multiply करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा 160 that is 360 that is 800 500 360 280 ठीक है इस तरीके से हमें X और F को multiply कर लिया है ठीक है अब देखो हमें क्या करना है हमें X और F mean निकालना है तो mean यहां से अब इसको हम total करेंगे summation of X and F ठीक है यह हमारा निकलता है 2460 ठीक है तो यहां पर हमें एक और चीज़ चाहिए summation of F जिसे हम क्या कहते हैं इंडिविज्वल series में जो N होता है वो N ही रहता है लेकिन यहां पर discrete series और continuous series में N is equals to summation F याद रखना हमेशा ठीक है तो यहां पर देखो summation F हमारा इनको total कर लो तो हमारा आएगा यहां पर 60 ठीक है तो यहां पर इस formula में अपलाई करो तो अपका mean निकल जाएगा तो यहां पर 2460 divide by 60 and that is 41 ठीक है तो यहां पर जो mean है वो कितना निकला 41 mean is 41 41 अब देखो हमें क्या करना है हमें अब निकालना है हमारा जो first major था जिसे हम बोलते है mean deviation mean deviation from mean जिसका formula हमारे पस क्या है mean deviation from mean is equals to इसका formula हमें क्या कहता है summation F पिछले में हमने यहां पर submission F नहीं लीखा ता सिरफ submission लिखके आगे वाला formula लिखा था लेकिन यहाँ पर FB आएगा क्योंकि इस series में FB दिया हुआ है तो summation F हम vertical bars लगाए थे जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में भी पात की थी तो vertical bars और उसके अंदर हम क्या लिखेंगे D X bar यह क्या होता है पता लग गया होगा आप तक पिछली वीडियो जरूर देखें बार बार मैं आपको बता रही हूं क्योंकि यह पिछली वीडियो की बिना यह sum solve नहीं हो सकते तो यहाँ पर देखो हमें क्या करना है यह निकालना है इसका मतलब क्या होता है यह देखो अगर अप निकालें D X bar इसका formula होता है हमें X minus X bar करना है X मतलब यह वाली items जो हमें individual items दे रखी है उसमें से हमें mean को minus करना है mean हमारा कितना निकला है 41 तो यहाँ पर सबसे फस्ट यही निकाल दो 20 minus 41 क्यार करना X minus X bar X शेखे और X bar हमारा 41 रहेगा हमेशा तो यहाँ पर 20 minus 41 अगर हम 20 minus 41 करें तो यहां पर आता है 21 अब यह आता है minus का लेकिन minus हमें नहीं लगाना है हमारा जो formula है वो किस की बीच में है इन vertical bars की बीच में और vertical bars क्या कहते हैं कि minus के sign को ignore करो तो यहाँ पर हमारा vertical bars लगेंगे ठीक है और यहाँ पर हम minus को नहीं लिखेंगे क्योंकि यह vertical bars लग चुके है अब देखो यहाँ पर क्या कहता है 30 minus 41 that is 11 40 minus 41, 1, 50 minus 41, 9, 60 minus 41, 19, 70 minus 41, 29, ठीक है उसके बादब में क्या करना है हमें इसका यहाँ पर देखो हमने निकालिया इतना परपोर्शन अब क्या कहता है F से भी multiply करतो तो यहाँ पर हमें एक और लाइन ड्रो करेंगे और एक सीरीज बनेंगे जिसे हम बोलेंगे F and D X बार चीक है इस जो हमारा यह निकला है बार के अंदर जो हमारा D मीन निकला है डेविशन फॉम मीन निकला है उसको हमें multiply करते हैं किसके साथ F के साथ अब F हमारा क्या है 8 और यह कितना है 21 तो 21 multiply 8 is 168 ठीक है 21 multiply 8 168 12 multiply 11 is 132 20 multiply 1 is 20 10 multiply 9 is 90 6 multiply 19 is 114 ठीक है 114 नेक्स 4 multiply 29 4 multiply 29 is 160 ठीक है अब इसका क्या करना है हमें submission करना है submission मतलब total तो इसको कर दो add तो हमारा क्या निकल जाएगा submission of F और vertical bars deviation from mean ठीक है तो इसमें देखो हमें इनको अगर हम total करते हैं हमारा आता है 640 तो यहां पर लिख दो 640 ठीक है divide by n मैंने अभी आपको बताया n is equals to summation F ठीक है sigma F तो sigma F या summation F कितना हमारा 60 है इसको divide कर तो 60 से तो हमारा कितना आया यह हमारा आया 1067 ठीक है अब देखो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि coefficient कैसे निकलते है अगर आप mean deviation from mean निकाल लेते हो तो इसका coefficient निकालना आपके लिए बहुत ही easy है coefficient of mean deviation from mean is equals to इसमें आपको क्या करना है आपको ये वाला formula जो आपने calculate किया उसको रखना है आपको उपर सबसे first क्या कहता है mean deviation from mean divide by mean से निकाल रहे हो तो divide कर दो mean से median से निकाल रहे हो चैसे हम आगले formula में करेंगे तो आपको median नीचे रख देना है तो यहां पर देखो mean से निकाला तो यहां पर हमारा कितना निकला था यह हमारा जो निकला था वो था हमारा 10.67 divide by mean अब mean हमारा कितना निकला था mean था 41 तो यहां पर divide कर दो 41 से तो अगर हम 10.67 को 41 से divide करते हैं तो हमारा आता है 0.26 तो इस तरीके से हमारा mean deviation from mean निकला, वो निकला हमारा 10.67 ठीक है, और coefficient of mean deviation from mean जो है, वो निकला हमारा 0.26 clear है, अब हमें क्या करना है, हमें निकला है mean deviation from median तो उसके लिए हम दोबारा से इसी sum को, इसी sum के पे करते हम तो यहां पर देखो, हमें निकला है mean deviation from median तो यहां पर same भही सम लेते है x और f का x में 20, 30, 40, 50, 60, 70 तक हमें 70 तक हमें दिया हुआ था फिर same हमें f लेन है f में हमें क्या दिया हुआ था 8, 12, 20, 10, 6, and 4 यह में दिया हुआ था अब हमें क्या करना है इन दोनों सीरीज की थू हमें सबसे फस्ट क्या निकालना है median निकालना है median कैसे निकलेगा median की फोर्मुला मैंने आपको बताया था n प्लस 1 बाइ टूथ आइटम size of n प्लस 1 बाइ टूथ आइटम अब यहां पर n क्या होगा बताया था n is equals to submission f submission f करो submission f जब हम करेंगे तो हमारा पिछली में भी आया था 60 तो यहां पर भी कितना होगा 60 60 प्लस 1 बाइ टू तो यहां पर कितना होगा 61 बाइ टू जब हम 61 बाइ टू करेंगे तो हमारा आएगा 30.5 थीक है 30.5 5 आइटम में भो सेतंके यहां पर सबसे फेस्ट में भी मेंडेस करसे जाते कि इंको हमारा बाइटम थैरिक सीन्स जाते फीएभल कर सब रहां बूं Song यहां कर आइटम के थूर में हमें चैक्रा न्हारा इल्सान ही लिए टू इस तरीके से हमारा total F जो है वो हमारा होता है 60 ठीक है अब हमे क्या करना है इस item को देखना है कि यह जो हमारी 30.5 है वो किसके अंदर लाई कर रही है तो इसका जो लाई है वो इसके अंदर हो रहा है ठीक है तो मारी CF होगी यह और हमारा median का calculate होता है मीडियन जो है वो हुआ हमारा 40 तो अब मीडियन जो है वो 40 है तो इसके बाद हम क्या कर सकते हैं हम सॉल्व कर सकते हैं अपना सम तो सम जो सॉल्व करेंगे तो हमें सबसे फस्ट क्या करना है हमें निकालना है D.median मतलब कि हमारा जो deviation है from median क्या होगा इसका जो formula है वो क्या क्योंकि mean से कर रहे हे इप हम median सी करेंगे और इसके बीन साइने इसके बार वर्टिकल बार सामने जरूरी है ता कि हम minus को chi swimming is को ignore कर सेखे यहांपर स्फित देखो हमारा median निकला 40 तो 20-40 माइनस के 20 अदए लेकिन अग्र हम Slain 20 simple लिखेंगे, ठीक है, माइनस को इग्नॉर करेंगे, बिकोज यहां पर हमने क्या है, वर्टिकल बार लगाए है, उसके बाद देखो, 30-40, 10, 40-40, 0, ठीक है, और फिर कहते है, 50-40, 10, 60-40, 20, 70-40, 30, ठीक है, अब यहां पर देखो, हमारा फॉर्मूला क्या होगा, सेम वैसा ही होगा, फर्स्ट, मीन डेविएशन, फ्रॉम, मीडियन, ठीक है, मीन डेविएशन फ्रॉम, मीडियन हमें कैलकुलेट करना है, तो इसका फॉर्मूला हमारा सेम वही चीज रहेगी, कि सम्मीशन एफ लिखना है हमें, और बीच में हमें क्या लिखना है, पहले हमने डी एक्स बार लिखा था, यहां पर दिवाइड बार नमबर अफ उब्सर्वेशन, तो यहां पर देखो, हमने डी एम बार दी एम हमने निकाल लिया, अब इसको multiply किस से करना हमें F से करना है, तो उसका जब हमें F से कर लेंगे, उसके बाद हमें उसका total करना है, F, submission, DN, ठेक है, तो यहां पर हमें क्या करना है, F यह रहा, F की सीरीज, और इसकी सीरीज यह रही, तो करो, 8 x 20, 8 x 20, 160, 20 x 10, 120, 20 x 00, 10 x 10, 100, 6 x 20, 120, and 4 x 30, is 120, ठीक है, यह निकलेगा हमारा, इसको कर दो total, submission F, DM, इसका total जब हम करेंगे, तो यह 620 आता है, ठीक है, आजाएगा, अब हमें क्या करना है, इसकी जगह पर इसको रख देना है, 620 को, divide by N, N मतलब number of items, number of items, मतलब N is equals to submission F, ठीक है, अब submission F, कितना है, 60 है, तो 60 रखो, 62 divided by, 6 is equals to, 10.33, क्लियर है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारा जो mean deviation from median निकला है, वो कितना निकला है, 10.33, होप सो क्लियर है, ठीक है, next जो हमारा आता है, इसी का हमें coefficient निकालने, coefficient of mean deviation from median, is equals to, इसका formula हमारा क्या होता है, हमें पहले यह रखना है, mean deviation from median, divide by median, देखो, पिछे में हमने क्या किया था, यह रखके, divide by mean किया था, क्योंकि mean से हमें निकालना था, अब हमें median से निकालना है, तो नीचे median रखतो, ठीक है, अब हमारा देखो, answer कितना आया था, हमारा answer है 10.33, तो 10.33, divide by median, median कितना था हमारा, median हमारा 30.5 आइटम निकली थी, और 30.5 हमारी लाई की थी 40 वाले में, तो 40 हमारा median था, तो 40 रखतो हमारा, ठीक है, जब हम इसको 40 से divide करेंगे, तो हमारा आएगा 0.258, 0.258, तो coefficient of mean deviation from mean कितना आया हमारा, ये भी हमारा आया 0.258, ठीक है, होप सुआपको clear हुआ होगा, तो यहाँ पर देखो, हमारी mean deviation from mean कितना निकला था, 10.67 निकला था, coefficient of mean deviation from mean कितना निकला, 0.26 निकला, उसके बाद हमारा जो mean deviation from median निकला, वो 10.33 निकला, और उसके बाद coefficient of mean deviation from median जो है, वो निकला 0.58, ये थी हमारी mean deviation from discrete series, और next आने वाली वीडियो जो होगी, वो हमारी होगी mean deviation from continuous series, ठीक है, so wait for this video, and अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, समझ आया, आज का समझाया हुआ, तो like करें मेरी वीडियो को, share करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूले, thank you so much for listen me very carefully, आपको अपने वीडियो को,